नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन। ग्रहण इस शब्द में ही एक प्रकार के संकट का आभास होता है। लगता है जैसे कुछ गलत होने वाला है। ग्रहण एक खगोलीय घटना मात्र नहीं है। एक और जहाँ इसका खगोलीय जिसका वैज्ञानिक महत्व है, तो दूसरी ओर ज्योतिषाचार्यों के अनुसार यह एक आध्यात्मिक घटना होती है जिसका सभी पर काफी प्रभाव पड़ता है। आगामी 21 जून को कंकण सूर्य ग्रहण है। इसमें सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा इस तरह आ जाएगा कि सूर्य का आधे से ज्यादा हिस्सा छिप जाएगा और कंगन की तरह दिखाई देगा। इसे रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। ज्योतिष के नजरिए से 21 जून को लगने वाला सूर्य ग्रहण काफी महत्वपूर्ण घटना मानी जा रही है। क्यों विशेष है 21 जून का सूर्य ग्रहण और क्या संकेत दे रहा है, ये सब जानने के लिए हमने स्टूडियो में आमंत्रित किया है ज्योतिषाचार्य प्रो.विनोद शास्त्री जी को। शास्त्री जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार
हम 21 जून के ग्रहण की बात करेंगे शास्त्री जी आपसे, लेकिन मैं सबसे पहले एक यही जानना चाहूंगी, दर्शकों के मन में भी जिज्ञासा होगी कि ग्रहण होता क्यों है, क्यों लगता है, क्या होता है, क्या इसका पौराणिक महत्व है?
जी। ग्रहण जो है इसके संदर्भ में सबसे पहले मैं चूंकि ग्रहण के जो सभी श्रोता उन सभी को मैं नमन करना चाहता हूँ, प्रणाम करना चाहता हूँ। ये ग्रहण भय की बात नहीं है। ग्रहण के संदर्भ में जो पौराणिक आख्यान, पौराणिक कथा तो सभी जानते हैं कि जो स्वर भानु राक्षस था, जो विष्णु पुराण में जो कथा है, स्वर भानु राक्षस छद्म वेश में अमृत पान के लिए देवताओं की पंक्ति में आ गया था और वो तीन चार बूंद पी भी चुका था।
जी।
उस समय चंद्रमा और सूर्य ने उसकी शिकायत कर दी भगवान से कि ये इस तरह से स्वर भानु राक्षस आकर के देवताओं के बीच में अमृत पी रहा है या अमर हो जाएगा।
जी। जी।
तो उनकी शिकायत पर भगवान ने अपने चक्र से उसका सिर अलग कर दिया, धड़ अलग हो गया। चक्र से जब कटा तो जो चूंकि वो अमृत पी चुका था इसलिए उसका एक भाग राहु बन गया, जो सिर भाग है वो, और अधो भाग है वो केतु हो गया।
हम्म। जी।
अब ये दो कथा है, ये जो पौराणिक कथा है, ये ही खगोल ज्योतिष की दृष्टि से हम देखते हैं। राहु केतु जो हम जन्मपत्रियों में रखते हैं तो राहु केतु के कोई बिंब नहीं होते हैं।
हम्म।
चंद्रमा जिस मंडल पर घूमता है उसको विमंडल वृत्त कहते हैं, और सूर्य जिस वृत्त पर घूमता है, वैसे तो पृथ्वी घूमती है लेकिन पृथ्वी को स्थिर मान करके जब हम गणना करते हैं तो सूर्य जिस वृत्त पर घूमता है उसको हम क्रांति वृत्त कहते हैं।
जी।
इन दोनों का जहां संपात होता है वो संपात स्थान राहु होता है, पहला संपात, और दूसरा संपात केतु होता है, क्योंकि दो वृत्त हमेशा 180 डिग्री पर ही क्रॉस होते हैं।
जी।
तो यहाँ पर जब पहला संपात राहु होता है तो ऐसी स्थिति में दोनों, ये अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन, पूर्णिमा में तो चंद्र ग्रहण होता है, वहाँ इसका संपात की कोई प्रश्न नहीं उठता है, लेकिन सूर्य ग्रहण में हमेशा ही जब चंद्रमा का विमंडल वृत्त और क्रांति वृत्त इन दोनों के साथ बिंबमान और शर, इनमें न्यूनाधिक जब गणना का कारण बन जाता है तब ये ग्रहण होता है।
जी। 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 जी।
और फिर तीसरा कारण होता है, आधुनिक वैज्ञानिक जैसा मानते हैं कि पृथ्वी और सूर्य के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है तो ग्रहण होता है। चौथा एक वैदिक कारण है जो वैदिक वांग्मय में और धर्मशास्त्र में है कि सूर्य आत्मा कारक है, वो परमात्मा है, और सूर्य आत्मा जगतस्थुकश्च वही हमारे पिता हैं और पृथ्वी हमारी माता है। और खास तौर से इन दोनों में चूँकि पार्थिव मंडल, सौर मंडल और चंद्रमंडल, इन तीनों के तीनों का सम्मिलन जब होता है, तीनों के बीच में जब राहु आ जाता है तब ये ग्रहण होता है। और खास तौर से जो सौर मंडल है उसको सत्य कहा है और जो पार्थिव मंडल है उसको शिव स्वरूपा, क्योंकि पृथ्वी कल्याणकारी होती है इसलिए इसको शिव स्वरूपा कहा गया है, और जो चंद्रमंडल है वो उसको सुंदर कहा गया है।
जी।
और इसीलिए जो कहा है सत्यम शिवम सुंदरम, ये जो ग्रहण ग्रहण में सत्यम शिवम सुंदरम के बीच में जब राक्षस की आवृत्ति हो जाती है, जब राक्षस का आगमन हो जाता है और वो सत्यम शिवम सुंदरम इसको जब भंग करने की स्थिति बन जाती है, तो इस कारण से इस ग्रहण को थोड़ा सा के हम विशेष कारणों से इसे हम निंदित मानते हैं, तो कई इसको श्रेष्ठ भी मानते हैं पूजा अर्चना दान पुण्य की दृष्टि से।
जी। जी।
लेकिन ये चूंकि हमारे आत्मबल को प्रभावित करता है, क्योंकि आत्मा कारक सूर्य है और उसके बीच में जब राहु की बीच में युति होती है तो उसके कारण से आत्मबल पर प्रभाव पड़ता है और आत्मबल के कारण से मनोबल पर प्रभाव पड़ता है और मनोबल के कारण से शरीर बल पर प्रभाव पड़ता है। इसलिए इस ग्रहण को हम विशेष रूप से इन चारों दृष्टि से हम विशेष रूप से देखते हैं।
शास्त्री जी, जो 21 जून को ग्रहण आ रहा है उसको लेके चारों तरफ बहुत ही ज्यादा एक चर्चा का विषय बना हुआ है।
जी।
21 जून को जो ग्रहण है बहुत विशेष है, बहुत नकारात्मक हो सकता है। ऐसा क्या विशेष है इस बार जो 21 जून को सूर्य ग्रहण है?
देखिए, इसको नकारात्मक तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि 21 जून को वैसे तो हर 19 साल बाद, जैसे 19 साल पहले भी ये 2001 में आया था सूर्य ग्रहण, 19 साल बाद भी आएगा।
जी।
लेकिन जो अभी जो सूर्य ग्रहण आ रहा है इसमें कुछ विशेषता है, क्योंकि अभी छह ग्रह वक्री हो रहे हैं। इसका जो क्षेत्र जो बना हुआ है वो इसी तरह का क्षेत्र बना हुआ है कि इसमें 370 साल बाद इस तरह की स्थितियाँ बन रही हैं। जो युति जिस तरह की ग्रह स्थिति और जिस क्षेत्र में होकर के ये ग्रहण हो रहा है वो 370 साल बाद हो रहा है। तो ये घटना सामान्य तो नहीं है, है तो विशेष है। अब ये कंकण ग्रहण है। कंकण ग्रहण में कि जैसे चूड़ी की आकृति का ये बन जाता है, चंद्रमा का बिंब छोटा रहता है, जो सूर्य के चारों तरफ की जो वल्ली हमको दिखाई देती है, कोरोना जो हमको चारों तरफ का दिखाई देता है, इसलिए ये कंकण ग्रहण है।
जी।
और ये खासतौर से रविवार को आ रहा है,
जी, जो सूर्य का वार कहलाता है।
तो जो सूर्य का वार कहलाता है, इसलिए खासू इसमें शास्त्रों में कहा है वारे स्वन्येषु यत् पुण्यम ग्रहणम चंद्र सूर्यो, कि जो हर किसी भी वार को अगर ग्रहण आता है तो वो चंद्रमा या सूर्य वो पुण्यदायी होता है।
जी। जी।
लेकिन उनमें भी यदि कोई रविवार को यदि आ जाता है तो वो करोड़ गुना फल देने वाला होता है। इसलिए ये जो अभी हो रहा है ये चूड़ामणि ग्रहण है, क्योंकि रविवार को आ रहा है इसलिए चूड़ामणि ग्रहण हो जाता है।
जी।
चूड़ामणि ग्रहण में एक करोड़ गुना फल मिलता है। तो जो दान का, पुण्य का, सहयोग का, किसी भी तरह का कोई कार्य करेंगे, जप करेंगे, हवन करेंगे, तप करेंगे, उन सब में एक करोड़ गुना फल मिलता है। इसलिए ये श्रेष्ठ माना जाता है, महत्व।
मतलब कुल मिला के ये तो पुण्य कमाने वाला एक जो ग्रहण है वो आ रहा है।
जी जी
हमें इससे घबराना नहीं है, डरना नहीं है, बल्कि दान पुण्य करके अपना जो पुण्य कमाने हैं ज्यादा।
जी जी।
जी, ये जो ग्रहण है शास्त्री जी, भारत, दक्षिण पूर्व, यूरोप और एशिया में दिखाई देगा और सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर तीन बजकर तीन मिनट तक रहेगा।
हम्म।
तो जो सूतक का समय है वो कब शुरू होगा, क्या परहेज रखने हैं इसके लिए?
सूतक का समय जब ग्रहण होता है उसके 12 घंटे पहले, चार प्रहर पहले से सूतक प्रारंभ हो जाता है। और जैसे अभी नौ अलग अलग जगह अलग अलग स्थानों पर है, पर भारत में भूमंडल पर तो ये करीब तीन घंटे चार घंटे रहेगा, पर भारत में नौ पचपन के करीब से आ जाएगा और दो पच्चीस के करीब ये रहेगा।
जी। हम्म। जी।
तो ये इसलिए इस कालखंड में सूतक होगा, इसके ठीक बारह घंटे पहले, तो रात्रि को नौ पचपन से सूतक होगा। और उस सूतक में शयन करना, खाना पीना, ये सारी चीज़ें सूतक में वर्जित है। खासतौर से सूतक में इतना ज़्यादा वर्जना नहीं है, पर सूतक से ज़्यादा जब ग्रहण होता है उस ग्रहण काल में तो शयन, मैथुन, आ, किसी भी तरह का खान पान, कटिंग करना या कोई नाखून काटना, शस्त्रों का प्रयोग करना, मिथ्या भाषण करना, प्रलाप करना, ये सब वर्जित है, निंदित है।
जी। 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 लेकिन जैसे गर्भवती महिलाएँ हैं, बच्चे हैं, तो क्या उनके ऊपर भी ये सारे नियम लागू होते हैं?
जी। आ, गर्भवती महिलाओं को, बच्चों के ऊपर, रोगी के ऊपर, वृद्ध लोगों के ऊपर ये नियम लागू नहीं है। वो इस बीच में अगर खाना है, औषधि लेना है, पीना है, जो भी वो सारे कार्य कर सकते हैं।
जी।
गर्भवती स्त्री को तो ग्रहण देखना वर्जित है कि वो ग्रहण देखना ठीक नहीं है, क्योंकि जो गर्भस्थ शिशु होता है उस पर दुष्प्रभाव पड़ने की पूरी संभावनाएं रहती हैं।
जी। चलिए, ये तो आपने कहा कि जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको नहीं देखना चाहिए, लेकिन बाकी लोगों में जो जिज्ञासा होती है तो क्या और जो बाकी लोग हैं वो ग्रहण को देख सकते हैं?
देखिए, वैसे तो ग्रहण देखना वर्जित है, क्योंकि ग्रहण को देखते हैं तो उसमें पराबैंगनी किरणें आती हैं जो आंखों को प्रभावित करती हैं, इसलिए देखना आज के वैज्ञानिक भी इसको मना करते हैं। लेकिन कोई कौतुकवश या जिज्ञासावश देखना चाहे तो जो वेल्डिंग की जैसे वो आती है देखने का चश्मा का वैसा, या कोई ऐसे चश्मा बना करके या कोई विशेष अपने पन्नियाँ लगा करके कांच में और देख सकते हैं, उसमें ऐसी वर्जना नहीं है, उसको देखा जा सकता है।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
लेकिन यथासंभव ग्रहण को न देखें तो अच्छा है, क्योंकि इससे आंखों पर प्रभाव पड़ने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं रहती हैं।
जी शास्त्री जी, अभी आपने कहा कि जो ये ग्रहण है इसमें दान का, पुण्य का, जप का, तप का एक करोड़ गुना फल मिलेगा, तो क्या दान करें, क्या तप करें, ये भी कुछ हमें बताएं।
हम्म। हम्म। ये ग्रहण के अंदर ग्रहण का जो काल है, इस ग्रहण के संदर्भ में कहा है कि सबसे पहले जब ग्रहण प्रारंभ होता है तो स्नान करना चाहिए और स्नान करने के बाद में फिर हवन करना चाहिए।
जी।
हवन करने के बाद फिर जब ग्रहण की मुक्ति होने लगती है तो ग्रहण की मुक्ति के समय फिर दान करना चाहिए और मुक्त हो जाने के बाद में फिर स्नान करना चाहिए, तो दो बार स्नान करना चाहिए। अब ये जो कालखंड जो ग्रहण का समय आता है, इस बीच में यदि पाठ करते हैं, जप करते हैं, हवन करते हैं, जैसे सूर्य कवच का पाठ करें, सहस्त्र नाम, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, अगर हनुमान जी की आराधना करें तो हनुमान चालीसा संकट मोचन के ही पाठ करें, गायत्री मंत्र का जप करें, तो ये इस तरह के जो भी अगर राम, अगर सुंदरकांड का पाठ कर सके, रामचरितमानस के सुंदरकांड का पाठ करें, दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, उसमें विशेष रूप से कोई भी यदि काम्य अगर किसी तरह की साधना करें, किसी को कोई मनोकामना है तो उस मनोकामना के मंत्र को संपुट करके और फिर सप्तशती का चंडी पाठ करें।
जी। जी।
तो ये जो पाठ है कि बहुत सत चंडी करें, सहस्त्र चंडी करें, बहुत सारे जो फल जिनसे मिलते हैं, अच्छे अच्छे अनुष्ठान है, वो एक श्रेष्ठ समय है कि इस समय जप करें, तप करें तो उसका श्रेष्ठ फल होगा। खास तौर से अभी हम सब लोगों का जो इस कोरोना काल के अंदर आत्मबल गिरा हुआ है, उस समय आत्मबल बढ़ाने का ये सुअवसर है कि क्यों इस समय यदि हम जप करते हैं, तप करते हैं, दान करते हैं, पुण्य करते हैं, तो हमें आत्मबल बढ़ेगा।
जी।
क्योंकि आत्मबल हमेशा ग्रहण करने से नहीं होता है, आत्मबल ग्रहण करने से कमजोर हो जाता है, आत्मबल देने से बढ़ता है। इसलिए हम किसी भी तरह का दान हो, चाहे वो अन्न का दान हो, गाय का दान हो, कमल के माला का दान हो, कमल के पुष्प का दान हो, वस्त्रों का दान हो, जिस भी तरह का दान अपनी सामर्थ्य के अनुसार दें तो उसका कई गुना फल होता है। इसलिए ये दान पुण्य के लिए और इसी के साथ मंत्र जपने के लिए।
मंत्र जो जप होते हैं, शब्द ब्रह्म है और इसका अर्थ ब्रह्म होता है, इसका सीधा ब्रह्मांड से संबंध होता है। वेदों की जो, वेदों का प्रादुर्भाव ही ब्रह्मांड से हुआ है और इसीलिए जो प्रभु के द्वारा, ये स्वयं प्रभु के द्वारा निश्चित है, इसलिए वैदिक मंत्रों का यदि जप करते हैं तो इसका विशेष फल होता है। और गाय का, गाय की सेवा करें, गाय के लिए चारा डालें, अगर गाय का आशीर्वाद लेते हैं तो बहुत ही पुण्य फल मिलता है इस समय।
शास्त्री जी, सूर्य ग्रहण के समय छह ग्रह वक्री हो रहे हैं और कहा जा रहा है कि ये बड़ा एक अनिष्टकारी हो सकते हैं।
जी। छह ग्रह वक्री हो रहे हैं, ये सत्य है, पर ये सब अनिष्टकारी हो ऐसी बात नहीं है। ग्रहण वैसे प्रकृति पर तो असर पटकता ही है, क्योंकि इससे जो अभी जिस तरह के ग्रह योग बने हुए हैं कि मंगल के भी दृष्टि है, चतुर्थ दृष्टि, और इसी के साथ जो ये छह वक्री ग्रह भी बने हुए हैं, इन सारे योगों के ये जो समीकरण है, ये सारे समीकरण के साथ साथ अन्य समीकरण जो गोचर में आगे होंगे वो भी प्रभावित करेंगे।
जी।
सूर्य ग्रहण के समय, इस सूर्य ग्रहण में जो खासियत है कि ये अभी वायुमंडल और वारुण मंडल में हो रहा है, और वायुमंडल और वारुण मंडल में होने के कारण से कुछ अलग इनके फल आते हैं, क्योंकि वायुमंडल में होने के कारण से तो जितने भी कलाकार होते हैं, चित्रकार होते हैं, संगीतकार होते हैं, या कोई ऐसे क्रिएटिव कार्य करने वाले लोग होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं, पत्रकार होते हैं, लेखक होते हैं, उनको ये थोड़ा कष्ट, मानसिक कष्ट देने वाला होता है।
हम्म हम्म। जी। जी। जी।
और जो वारुण मंडल वाला है वो उसमें जो उग्रवादी जो होते हैं, आतंकी जिनकी चित्तवृत्ति होती है, इस तरह के लोगों को भी ये घातक रहता है।
जी।
तो ये एक तरीके का ठीक, जितने दुराचारी हैं, चोर हैं, तस्कर हैं, जो बहुत जिनके दुर्भावनाएं हैं, उनके लिए भी घातक है।
जी। जी। जी।
तो एक तरीके से जिनको उनको घातक है तो ये राष्ट्र के लिए अच्छा होता है, ये समाज के लिए अच्छा होता है कि जो समाज के लिए घातक लोग हैं उनके लिए अगर ये घातक है तो ये बहुत अच्छा होता है।
जी। जी।
इसलिए ये ऐसी बात नहीं है, पर ये कुछ चीज़ें ज़रूर है कि बुद्धिजीवियों को थोड़ा सा कि ये प्रभावित करेगा। पर भारत में, हमारे देश में कोई विशेष ज़्यादा कष्ट की बात नहीं है, क्योंकि भारत में और विदेशों में अंतर यह है कि वहाँ व्यक्तिवादी, भोगवादी और पूंजीवादी चित्तवृत्ति है, और ये देश हमारा ये वसुधैव कुटुंबकम की चित्तवृत्ति वाला है।
जी। जी।
इसलिए ऐसी स्थिति में जब ग्रहण में का भी हम इस, जब कोई कष्ट आता है, उस कष्ट का भी हम बहुत बड़ा लाभ लेते हैं, पुण्य का हम पुण्य के भागी बनते हैं, क्योंकि इस समय जो ग्रहण काल होता है उस ग्रहण काल में हम जप करते हैं, तप करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, दान करते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
ये सब चीजें हमको एक अपूर्व फल की प्राप्ति करवाती है और अपूर्व फल की प्राप्ति कराने के कारण से जो अनिष्ट होते हैं जितने वो सारे दूर हो जाते हैं। जैसे मैंने पत्रकार, लेखक और बुद्धिजीवियों के लिए कहा, लेकिन उनको अनिष्ट होगा ऐसा नहीं है, लेकिन उनको मानसिक तनाव होगा, लेकिन यदि जप करते हैं, तप करते हैं, इस बीच में वो सारे अनिष्ट को दूर कर सकते हैं, क्योंकि एक सुअवसर आया है और उसके बाद में बहुत आनंदित होकर के स्वयं की, परिवार की, राष्ट्र की, समाज की उन्नति में भागीदारी निभा सकते हैं।
जी। जी। कौन कौन से वो जो छह ग्रह हैं मेरे ख्याल से, उनके बारे में आप थोड़ा सा मुझे बता दें जो वक्री हो रहे हैं।
देखिए, राहु केतु तो हमेशा वक्री रहते हैं, इसमें बृहस्पति और शनि भी वक्री है, ये सबसे बड़ी खासतौर से एक बुध भी वक्री है।
जी। जी।
तो ये जो इन ग्रहों के वक्री होने के कारण से जो वक्री ग्रहण के समय जब वो वक्री होते हैं तो वो द्रुत गति से समाज को और विश्व को, पर्यावरण को बदलते हैं।
जी। जी। अच्छा, चाल बदलना, टे मतलब वक्री, मतलब वक्र होना, जिनकी चाल टेढ़ी हो जाना इसको कहते हैं, टेढ़ी चाल कहते हैं।
इस पर इस पर हाँ जी, वक्री जो होते हैं तो वो बहुत टेढ़ी चाल जिसको है ना, पीछे चलते हैं, तो जैसे रिवर्स लेते हैं तो बहुत केयरफुल, हालाँकि स्पीड उनकी स्लो होती है लेकिन बहुत सावधानी की जरूरत होती है रिवर्स लेते वक्त, कई बार दुर्घटना हो जाती है।
जी। जी।
तो वैसे ही इस तरह की संभावनाएं रहती हैं। तो ये क्या होता है कि प्रकृति पर कि हवा बहनी किधर चाहिए, बह किधर रही है, तो तूफान आ जाता है।
जी।
पृथ्वी का जो दौर है, अंदर की हलचल कुछ ऐसी हो जाती है कि भूकंप आ जाता है, कहीं ज्वालामुखी फट जाती है।
तो अभी कई दिनों से लगातार भूकंप के झटके आ ही रहे हैं, तूफान भी बार बार आ ही रहे हैं इन दिनों।
जी, तो जी जी, और ज्वालामुखी भी हो सकता है, और इसी के साथ बहुत अनावृष्टि और अतिवृष्टि, कि कहीं पर तो बारिश जहाँ बहुत हो रही थी बारिश वहाँ तो कम होने लग जाए, जहाँ नहीं हो रही थी वहाँ बहुत ज़्यादा हो जाए।
जी। जी। जी।
कई बार ऐसी भी हो सकता है कि इतनी ज़्यादा बारिश बारिश हो जाए कि जो वर्षों में नहीं हुई, रिकॉर्ड टूट जाए सौ सौ साल के, डेढ़ डेढ़ सौ साल के, ऐसी भी बारिश हो सकती है।
जी।
तो ये दोनों ही तरफ है कि बहुत अतिवृष्टि, अनावृष्टि, भूकंप और प्राकृतिक प्रकोप, और ऐसे समय में जो ये अभी जो आत्मबल में जो कमी आ रही है उसके लिए ये अवसाद की जो स्थिति अभी बनी हुई है ये इस कोरोना रोग के कारण से बना हुआ है, लेकिन ये ग्रहण ऐसे समय आया है जिस समय हम आत्मबल बढ़ा सकते हैं, और आत्मबल बढ़ाने के लिए सुअवसर है।
जी। लोगों में अवसाद बढ़ रहा है बहुत ज्यादा। जी। जी।
जैसा हमने पहले बताया कि इस समय मंत्र का जप करें, कि बहुत छोटे-छोटे मंत्र हैं कि राम रामाय नमः, ओम शिव ओम गंग, इसी मंत्र का जप करें।
जी।
ये छोटे-छोटे मंत्र हैं, अगर इन्हीं मंत्रों का जप करें, और ख़ास तौर से एक श्रेष्ठ मंत्र है कि ये मंत्र तो ईश्वर के होते हैं पर शब्द ब्रह्म है।
जी।
हमारी वाणी से हम किसी को वेदना न दें। हम ये संकल्प लें कि हम किसी को वेदना नहीं देंगे, हम किसी के साथ धोखा नहीं करेंगे, हम किसी के साथ मुनाफाखोरी नहीं करेंगे, और इस तरह के एक ईमानदारी का जीवन जिएंगे, इस देश के लिए जिएंगे। आत्मनिर्भर बनने का जैसा हमारा सपना है, वह उस आत्मनिर्भर बनने के सपने को हम पूरा करेंगे। ये सारे संकल्प भी लिए जा सकते हैं। और चिकित्सकों को और जो हमारे कोरोना के जो योद्धा लोग हैं, इन सब लोगों को हम सहयोग दें, सम्मान करें, ये भी संकल्प लें, क्योंकि अभी जो रोगी हैं उन रोगियों के साथ कई बार दोहरा व्यवहार करते हैं और ऐसी स्थिति में रोगी के साथ बहुत स्नेह की जरूरत है।
जी जी। जी।
और ऐसी स्थिति नहीं है कि सारे के सारे ही रोगी रोग को फैला रहे हैं, इसको सावधानी की जरूरत है। लेकिन सावधानी के साथ साथ यदि आत्मबल आपका मजबूत है और आत्मबल ठीक करने के लिए ये सूर्य ग्रहण आपके लिए सुअवसर लेकर के आया है, इसलिए ये आत्मबल आपको रोग से भी दूर करेगा, शोक से भी दूर करेगा और सब तरह की परेशानियों से दूर करेगा।
चलिए शास्त्री जी, थोड़ा सा मुझे बता दें किन राशियों के लिए कैसा रहेगा ये सूर्य ग्रहण?
जी देखिए, वैसे तो राशियों का जहां तक फल आता है, राशियों के फल में उनकी जन्मपत्रियां, उनके खुद के ग्रह योग सबके काम करते हैं, इसलिए केवल इस राशि मात्र से फल देखने का या इससे प्रभावित होने की जरूरत नहीं है।
जी जी।
लेकिन फिर भी ये राशियों को प्रभावित जरूर करता है। जैसे मिथुन राशि पर ये हो रहा है, मृगशीर और आर्द्रा नक्षत्र पर हो रहा है, तो मिथुन राशि वालों को थोड़ा सा सावधानी की जरूरत है कि वो स्वास्थ्य के प्रति थोड़े से सजग रहें और जितने भी आत्मबल बढ़ाने की है कि जो खान पान व्यवहार में विशेष रूप से सावधानी रखें।
जी। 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 जी।
कर्क राशि वाले हैं उनको चूंकि द्वादश स्थान पर हो रहा है, इसलिए कर्क राशि वालों को कुछ विशेष खर्चे होने का, ऋण होने का, अगर व्यवसाय है तो व्यवसाय जाम हो जाने के कारण से कई तरह की परेशानी होने का, शिक्षा या कोई नौकरी से जुड़े हुए लोग हैं तो वहाँ अस्थिरता होने का, इस तरह की स्थितियाँ बनती है।
जी।
लेकिन उसमें ये समय का आप सदुपयोग करें और इसमें मंत्र जप करें तो ठीक रहेगा। इसी के साथ साथ खासतौर से तुला, वृश्चिक और धनु, इन राशियों को भी ये थोड़ा प्रभावित करेगा, क्योंकि कुछ इमोशनल कारण हो सकते हैं, पारिवारिक कारण हो सकते हैं, इसलिए ऐसे समय में धैर्य से काम लें तो धैर्य से अगर आप काम लेंगे तो आपकी समस्याओं के समाधान होंगे।
जी।
कुछ यात्राओं में सावधानी बरतें, क्योंकि यात्राएं इस समय से धनु राशि, वृश्चिक राशि, इनको अगर ये यात्राएं करते हैं तो यात्राओं में कुछ ऐसी परेशानियां आ सकती हैं, तो यात्राओं से यथासंभव बचें।
जी। जी।
यात्राओं से वैसे तो ये समय ऐसा है कि इस समय सभी को सभी को बचना चाहिए।
वैसे ही कोरोना के समय बिल्कुल बचना चाहिए।
और फिर विशेष रूप से जैसे मीन राशि है, धनु राशि है, इनको तो अच्छा है, पर धनु मकर को ठीक है, पर कुंभ और मीन को ठीक नहीं है।
जी।
कुंभ और मीन राशि के लिए फिर थोड़े से एक मांगलिक कार्यों में खर्चे का हो सकता है, अनावश्यक लेन देन से बचना चाहिए, क्योंकि आत्मबल गिरने के कारण जो व्यक्ति पैसा ले लेता है वो फिर देने की स्थिति में नहीं होता है और फिर आपके लिए परेशानियां हो जाती है।
जी।
इसलिए लेन देन से, अनावश्यक लेन देन से बचना चाहिए। वैसे सभी राशियों पर प्रभाव तो इसका होता है, लेकिन ये ग्रह योगों को, अपने जन्मकालीन ग्रह योगों को लेकर के और उसके साथ मिलकर के फिर होता है।
जी। जी। शास्त्री जी, तीन ग्रहण लगातार से हैं, पहले चंद्र ग्रहण आया, अब सूर्य ग्रहण, इसके बाद फिर चंद्र ग्रहण है, तो इसको लेके भी एक बड़ा एक मन में जिज्ञासा है, एक तरफ कोरोना है, प्राकृतिक आपदाएं हैं, ग्रहण पे ग्रहण आ रहे हैं, ये सब क्या है?
जी। देखिए, वैसे इस बार पाँच ग्रहण हैं, लेकिन पाँच ग्रहणों में जो तीन ग्रहण है चंद्रमा के, वो उपछाई ग्रहण है, वो ग्रहण की श्रेणी में आते ही नहीं है, उनका न सूतक लगता है।
जी।
तो ऐसे स्थिति में उनसे चिंता करने की जरूरत नहीं है। उपछाई होते हैं तो थोड़ा मानसिक जरूर थोड़ी बहुत परेशानी देते हैं, पर ये मानसिक परेशानी तो अपने अन्य ग्रहयोगों के कारण भी आती है।
जी।
इन ग्रहणों का कोई विशेष प्रभाव नहीं होता शास्त्रीय दृष्टि से।
जी।
जहां तक सूर्य ग्रहण का सवाल है, सूर्य ग्रहण जरूर दोनों महत्वपूर्ण आ रहे हैं कि एक सूर्य ग्रहण अभी आ रहा है जो 21 जून को आ रहा है, एक फिर 14-15 दिसंबर को आएगा, वो केतु के साथ मिलकर के आएगा या राहु के साथ मिलकर के आएगा।
जी। जी। जी।
तो ऐसे में उस समय केतु की जो राशि अंश चंद्रमा सूर्य इनके एक होंगे, अभी राहु के साथ में इनका एकात्म भाव है, तो इसलिए दोनों ग्रहण जरूर प्रभावित करेंगे।
जी।
ये पूर्वी क्षेत्र को प्रभावित करेगा, दूसरा ग्रहण पश्चिमी क्षेत्र को प्रभावित करेगा। वैसे तो कुछ न कुछ क्योंकि पृथ्वी अभी पूरी एक ही है, इसलिए पूरे पृथ्वी को ही प्रभावित करते हैं, पर अभी ये दो खंडों में, दो भागों में, तो इस साल के जो ये ग्रहण है ये पूरे भूमंडल को ही विशेष रूप से प्रभावित करेंगे, पर चिंता की कोई बात नहीं है। चंद्र ग्रहण तो सामान्य ग्रहण है, जितना भय पैदा किया जाता है ऐसा बात नहीं है। ये ग्रहण, ये ग्रहण, ये
मैं आपसे यही कहना चाह रही थी कि ये कार्यक्रम करने का मकसद हमारा यही है कि हम डर फैलाना नहीं चाहते, हम इसका एक, एक पॉइंट बताना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है। तो आप दर्शकों से क्या कहेंगे कि डरे नहीं?
ये डरने की बिल्कुल भी बात नहीं है। ये पुण्यदायी एक ऐसा अवसर है कि इस पुण्य का लाभ लेना चाहिए, सुअवसर का लाभ लेना चाहिए और अपने जप तप से, दान से, पुण्य से अपने मनोबल को बढ़ाना चाहिए और अपने इर्द गिर्द के माहौल को भी सभी लोगों को संबल देना चाहिए। और ये सुअवसर है, इसको हम कोई ऐसा भयानक या कोई डरने वाला समय माने ऐसी बात नहीं है। ये एक श्रेष्ठ समय है, इस समय का हम लाभ लें और इससे हम आत्मबल बढ़ा सकते हैं और आत्मबल बढ़ा करके और हम हमारी सब तरह की परेशानियों को मानसिक, शारीरिक, आर्थिक सबसे हम निजात पा सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद शास्त्री जी आपका, एक हमारे डर को कम करने के लिए, क्योंकि जो चारों तरफ इस तरह बातें हो रही हैं उसे एक मन में एक भय ही पैदा हो गया था। तो कुल मिला के शास्त्री जी से हमने बात की, उन्होंने यही कहा ये बहुत अच्छा अवसर है आत्मबल पाने का। कोरोना के समय जो डर का माहौल है, हम लोग डर रहे हैं, अवसाद में हैं, उससे बाहर निकलने का जब कीजिए तब कीजिए, क्योंकि ये समय आपको एक करोड़ गुना फल देगा। जरूर डरे नहीं, तब करें जब करें। नमस्कार।